So the second question is show that any positive odd integer is of the form of six q plus one और six q plus three और six q plus five where q is some integer. हमें ये शो करना है अगर कोई एक पॉजिटिव इंटीजर है जिसमें, जिसे सिक्स क्यू प्लस वन या सिक्स क्यू प्लस थ्री या सिक्स क्यू प्लस फाइव के फॉर्म में लिखा जाए तो वो हमेशा ऑड आए, जहाँ क्यू एक इंटीजर को रिप्रेजेंट कर रहा है। So let us solve, solve करते हैं। यहाँ पे क्यू को हम क्वोशेंट मान लेते हैं फ़िलहाल के लिए और सिक्स हमारा हो जाएगा बी। ए हम एक नंबर मान लेंगे तो हम कहेंगे a is equals to six q plus r. R हमारा रिमाइंडर होगा और हमें पता है रिमाइंडर हमेशा बी से छोटा होता है और बी यहाँ पे है सिक्स, तो रिमाइंडर के सिक्स केसेस हमारे पास यहाँ पे आ सकते हैं। दैट इज या तो रिमाइंडर होगा ज़ीरो या वन या टू या थ्री या फोर या फाइव। अब हम रिमाइंडर के अकॉर्डिंग ये छह इक्वेशंस लिख लेते हैं, like a is equals to six q comma a is equals to six q plus one comma a is equals to six q plus two comma a is equals to six q plus three comma a is equals to six q plus four comma a is equals to six q plus five. So हम यहाँ से देख सकते हैं कि ए जो एक नंबर है जिसके बारे में कहा गया है कि वो ऑड होना चाहिए, ऑड कब होना चाहिए, उसकी भी तीन कंडीशंस दी गई थी जो हमें प्रूव करनी है। तो यहाँ पे ए छः कंडीशंस के इक्वल आएगा। इन छः में से तीन केसेस में तो वो इवन होगा और वो तीन केसेस होंगे six q, six q plus two और सिक्स क्यू प्लस फोर, क्योंकि ये तीनों टू से डिवाइड हो जाएंगे और टू से डिवाइड जो होते हैं वो होते हैं इवन। बट टू से डिवाइड कौन नहीं होगा, वो नहीं होगा six q plus one, six q plus three और सिक्स क्यू प्लस फाइव। तो ये तीनों केसेस हो जाएंगे ऑड के। तो हम यहाँ से प्रूफ कर सकते हैं कि ए अगर एक नंबर है तो वो ऑड होगा, लेकिन किस केस में, अगर वो सिक्स क्यू प्लस वन की फॉर्म में है या सिक्स क्यू प्लस थ्री की फॉर्म में है या सिक्स क्यू प्लस फाइव के फॉर्म में है।